क्या Sonu Sood एक बार फिर बनेंगे मसीहा? बांग्लादेशियों की हालत देख हुए इमोशनल। बांग्लादेश में फंसे भारतीय लगा रहे एक्टर से मदद की गुहार। क्या सुपर हीरो बनकर जा रहे Sonu Sood? कोरोना में भगवान के रूप में आए थे सोनू, आज भी लोगों के दिलों पर करते हैं राज। इंसानियत के मिसाल, गरीबों के मसीहा। क्या एक बार फिर दिखेगा Sonu Sood का वही स्टाइल? दोस्तों, एक्टर Sonu Sood सामाजिक राजनीतिक मुद्दों पर अपने विचार साझा करने के लिए जाने जाते हैं। वो काफी मुखरता से अपनी राय एक्स पर रखते हैं। एक्टर Sonu Sood कोविड के दिनों में लगातार चर्चा में बने रहे थे और उसके पीछे की वजह उनके सोशल वर्क वाले काम है। वो बढ़ चढ़कर लोगों की मदद करते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर समाज के बारे में अपनी राय भी आसानी से जाहिर करते हैं। अब हाल ही में सोनू ने ट्विटर पर भारत के नागरिकों को बांग्लादेश में फंसे अपने साथी भारतीयों को बचाने के लिए खास अपील की है। दरअसल बांग्लादेश में हिंसा का मामला तूल पकड़े हुए है और इसी बीच शेख हसीना भी सैन्य विमान से देश छोड़कर भाग गई है। Sonu Sood ने लोगों से अपील की। इन हालातों को देखते हुए Sonu Sood ने चिंता व्यक्त की और एक्स पर एक पोस्ट साझा करते हुए लिखा, हमें बांग्लादेश से अपने सभी साथी भारतीयों को वापस लाने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना चाहिए ताकि उन्हें यहाँ एक अच्छा जीवन मिल सके। ये केवल हमारी सरकार की जिम्मेदारी नहीं है जो अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास कर रही है, बल्कि हम सभी की जिम्मेदारी है। जय हिंद। सोनू से पहले सोनम ने जाहिर की थी चिंता। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज के आ रहे रिएक्शन। Sonu Sood का यह रिएक्शन एक बांग्लादेशी हिंदू महिला के वीडियो पर आया जो अपना दर्द रोते हुए जाहिर कर रही है। महिला ने अपना दर्द व्यक्त करते हुए बताया कि कैसे बांग्लादेश में हिंदू नरसंहार हो रहा है और वो जान बचाने के लिए भारत जाना चाहती है। Sonu Sood के इस एक्स पोस्ट से पहले 5 अगस्त को सोनम कपूर ने बांग्लादेश में बढ़ती मौतों पर चिंता जताई थी। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर पोस्ट शेयर किया जिसमें बताया गया था कि कैसे झड़पों के बीच एक ही दिन में छियासठ लोगों की मौत हो गई। अभिनेत्री ने अपने पोस्ट को कैप्शन दिया, यह भयानक है, आइए हम सभी बांग्लादेशी लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं। बहुत खराब है बांग्लादेश के हालात। आपको बता दें, सोमवार को बांग्लादेश में फैली हिंसा में कम से कम इक्यानवे लोग मारे गए हैं, सैकड़ों घायल हो गए। पुलिस ने आंसू गैस और रबर की गोलियों का इस्तेमाल करके हजारों प्रदर्शनकारियों को हटाने का प्रयास किया। रविवार शाम से देश में कर्फ्यू लगा दिया गया है, रेलवे सेवाएं निलंबित कर दी गई हैं और देश का बड़ा कपड़ा उद्योग भी बंद हो गया है।